नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों 20 दिसंबर 2020 को हिमाचल प्रदेश में lt commission की परीक्षा होने जा रही है और उसके रिगार्डिंग हम आज ये अपनी प्रश्नोत्तरी लेकर आए हैं, जिसमें हम शिक्षा शास्त्र और शिक्षा मनोविज्ञान या जो टीचिंग साइकोलॉजी है उसके प्रश्न आपके बीच में लेकर आए हैं। और इससे पहले हमने भाषा अध्यापक से संबंधित जो प्रीवियस ईयर के पेपर थे दोस्तों, दो प्रीवियस ईयर के पेपर हमने डिस्कस कर लिए हैं और साथ ही साथ हमने ये भी डिस्कस कर लिया है कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछने की संभावना रहती है भाषा अध्यापक की छंटनी परीक्षा में। तो अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप HP lt commission के नाम से जो हमारा एक प्लेलिस्ट बनी हुई है उसको चेक कर सकते हैं। वहाँ पर आपको पूरा का पूरा टॉपिक वाइज पता चल जाएगा कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज हम जो शिक्षा मनोविज्ञान है वहाँ से देखेंगे 20 प्रश्न। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहला जो प्रश्न है देखिए, बच्चों का मस्तिष्क साफ स्लेट की तरह होता है जिस पर समाज जो चाहे लिख सकता है, निम्न में से यह कथन किसका है? तो देखिए इस तरीके से आपको एक डेफिनेशन दे दी जाएगी और इसी तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है कि आपको कथन बताना है कि वो किसका है। और इसके साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप हिंदी व्याकरण की वीडियोस चाहते हैं या हिंदी व्याकरण में आपको कुछ दिक्कत है तो आप हमारे YouTube channel जो अभी Hindi sahitya warta ही है, इसमें आप देखेंगे कि जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है हिंदी व्याकरण के नाम से, वहाँ पर हमने समास, संधि, आपका शब्द भेद लेकर के सारी चीज़ें वहाँ पर पढ़ाई हुई हैं, तो आप उन्हें भी प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। तो इसका देखिए जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर तीन, लॉक जे। तो लॉक जे ने कहा था कि जो बच्चों का मस्तिष्क है वो कैसा होता है, साफ स्लेट की तरह होता है और जिस पर समाज जो चाहे लिख सकता है। और एक चीज़ और यहाँ से ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी हमारा शिक्षा शास्त्र या शिक्षा मनोविज्ञान है दोस्तों, वहाँ पर बहुत सारे हमें विकल्प ऐसे लगते हैं कि ये एक दूसरे से क्या हैं, मिलते जुलते हैं। हालांकि ये वाला प्रश्न तो बिल्कुल डायरेक्ट था कि इसमें एक ही उत्तर होना था, लेकिन अन्य जो प्रश्न होते हैं देखिए उसमें बहुत सारे विकल्प एक तरीके के ही देखने को मिलते हैं कि ये भी सही हो सकता है, ये भी सही हो सकता है। तो वहाँ पर हमने क्या चीज़ करनी है कि जो सबसे उत्तम प्रश्न का उत्तर होगा वही हमें देना होता है, जो बिल्कुल सटीक होता है। तो बहुत इंटरेस्टिंग होता है आपका जो शिक्षा मनोविज्ञान है। तो अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए, शिक्षा की स्वतः शोध विधि का अग्रगामी कौन था? तो देखिए शिक्षा की स्वतः शोध विधि का अग्रगामी कौन था? ठीक है, तो देखिए विकल्प हैं मोनरो, उसके बाद H E Armstrong, Herbert Spencer या फिर जॉन एडम्स। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर दो, एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग। तो ये थे आपके स्वतः शोध विधि के अग्रगामी। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए, पहला शिक्षा शास्त्री कौन था जिसने खेल द्वारा शिक्षा देने की बात कही थी? तो देखिए जो पहला शिक्षा शास्त्री था वो था आपका विकल्प नंबर एक, देखिए फ्रेडरिक फ्रोबेल। तो इन्होंने क्या कहा था कि शिक्षा को किससे जोड़ा था इन्होंने, खेल से जोड़ा था। और शैक्षणिक जो खिलौने खिलौनों का विकास भी इन्होंने किया था। तो इस तरीके से भी ये प्रश्न पूछा जा सकता था कि शैक्षणिक खिलौनों का विकास किसने किया है, तो ये भी आपका फ्रेडरिक फ्रोबेल होगा। ये कहाँ के थे? जर्मन के प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री थे, है ना। और जो किंडरगार्टन, जिसको बालवाड़ी भी कहते हैं, उनकी भी संकल्पना इन्होंने ही की थी, फ्रेडरिक फ्रोबेल ने। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण रूप सही नहीं है? तो देखिए, यहाँ से आपको प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है, या तो एनसीटीई की स्थापना कब हुई थी, है ना, इस तरीके से कि ये कब बने थे, इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। और यहाँ से हर बार एक परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है, या इनकी फुल फॉर्म्स आपको पूछ ली जाएंगी, है ना। तो यहाँ से आपने प्रश्न जरूर याद करना है, चाहे एनसीटीई हो, चाहे एनसीईआरटी हो, या फिर सीआईईटी हो, या फिर सीबीएसई हो। आप देखेंगे प्रीवियस ईयर के पेपर में जाके कि यहाँ से कुछ ना कुछ आपको प्रश्न ज़रूर बनता नजर आता है। तो देखिए, Central Institute of Educational Technology CIET, है ना, तो बिल्कुल सही है ये देखिए। उसके बाद है NCTE, National Council of Teacher Education, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद है देखिए NCERT, National Council of Educational Reforms and Training, तो ये क्या है, ये आपका गलत है। एनसीईआरटी की फुल फॉर्म क्या होगी आपकी, देखिए ये होगा आपका National Council of Educational Research and Training, ठीक है। तो ये क्या है, इसका गलत है, है ना, ये सही नहीं है। नेक्स्ट देखिए CBSE, Central Board of Secondary Education, तो ये भी क्या है, सही है। तो यहाँ से एक प्रश्न जरूर पूछा जाएगा कि ये कब बने हैं, या फिर इनकी फुल फॉर्म, या फिर इनसे संबंधित कुछ अन्य जो चीज़ें बनती है उनसे संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है देखिए, शिक्षण की गुणवत्ता परिलक्षित होती है। तो अब जैसे मैं पहले बात कर रहा था कि इस तरीके के बहुत सारे प्रश्न होते हैं जहां पर हमें विकल्प सब लगता है कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो वहां पर जो सही उत्तर है, सटीक उत्तर है, वो छांटना है। तो देखिए वो ये इस तरीके का ही प्रश्न है। तो शिक्षण की जो गुणवत्ता परिलक्षित होती है, देखिए वो होती है आपकी छात्रों द्वारा पूछे गए प्रश्नों की गुणवत्ता से, ठीक है। तो ये इसका क्या है, सही उत्तर होगा। और ख़ासकर एक बात इन प्रश्नों को करने से पहले एक और चीज़ भी हमें जहन में रखनी चाहिए कि जो भी उत्तर स्टूडेंट के हित के लिए ज़्यादा हितकारी हो, मतलब जो भी कथन उत्तर में दिया गया हो वो ज़्यादा स्टूडेंट वेलफेयर की बात जिसमें कही गई हो, तो वो सही होने की संभावना ज़्यादा रहती है। ये भी ध्यान देने वाली बात है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। शारीरिक रूप से अक्षम बच्चों का सामान्यतः होता है। तो देखिए जो शारीरिक रूप से अक्षम बच्चे होते हैं वो सामान्यतः किस बीमारी से ग्रसित होते हैं या उन्हें क्या होता है या क्या कहते हैं, ये शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत। तो यहाँ से भी प्रश्न हर बार पूछा जाता है। देखिए पिछली बारी जैसे प्रश्न ऐसे ही एक प्रश्न पूछा गया था, ठीक है, तो उसको ध्यान में रखते हुए ही मैंने ये वाला प्रश्न आपके बीच में रखा है। तो जो शारीरिक रूप से अक्षम बच्चे होते हैं देखिए उनको क्या होता है, ये होता है आपका डिस्ग्राफिया। विकल्प नंबर तीन देखिए डिस्ग्राफिया। अगर हम डिस्कैलकुलिया जो विकल्प नंबर ए है देखिए, तो ये किससे संबंधित है, जैसे देखिए कैलकुलेट एक तरीके से करना है ना, कैलकुलिया इसलिए लिखा है, तो ये है आपके गणित से संबंधित अगर उसको अक्षम हो, है ना। नेक्स्ट है देखिए जो आपका डिसलेक्सिया है ये किससे होता है? पठन पाठन से होता है। और एलेक्सिया जो है देखिए ये आपका सीखने से होता है। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है कि जो अलग अलग हैं ये डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, डिस्ग्राफिया या फिर एलेक्सिया, है ना। तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो होगा आपका डिस्ग्राफिया। एक बार आप परीक्षा से पहले इसको भी पढ़कर जरूर जाएं। नेक्स्ट है देखिए, एक बच्चा कक्षा में प्राय प्रश्न पूछता है, उचित रूप में इसका अर्थ है कि वह शरारती है, अधिक जिज्ञासु है, या फिर प्रतिभाशाली है, या फिर वह असामान्य है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर दो, वो क्या है? अधिक जिज्ञासु है। ठीक है ना। हो सकता था बहुत सारे विद्यार्थी यहाँ पर प्रतिभाशाली की ओर जाएं या फिर असामान्य की ओर जाएं कि वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है भाई, है ना। तो इसका जो सही उत्तर था वो क्या था आपका? जिज्ञासु होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है, कथन किसका है? तो देखिए बुद्धि के बारे में प्रश्न पूछा गया है कि क्या है वो पहचानने और सीखने की शक्ति है। ये कहा है आपका देखिए विकल्प नंबर एक गॉल्टन ने। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा गॉल्टन। नेक्स्ट है देखिए, सर्वोत्तम कथन कौन सा है? एक अच्छा अध्यापक अध्यापन के लिए व्याख्यान विधि का प्रयोग करता है और प्रदर्शन के माध्यम से सिखाता है, या फिर विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर तीन, विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है एक अच्छा अध्यापक। अगला प्रश्न है देखिए, एक नया शिक्षक जब शुरुआत करेगा वह पहले क्या करेगा? कक्षा में अनुशासन लागू करेगा, या फिर छात्रों के साथ घनिष्ठता स्थापित करेगा, या फिर छात्रों को अपनी योग्यता के बारे में बताएगा, या जितनी जल्दी संभव हो अध्यापन अध्याय पढ़ाना प्रारंभ कर देगा। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा सबसे पहले तो वो क्या करेगा, छात्रों के साथ घनिष्ठता स्थापित करेगा, उनके साथ उनको समझेगा, जानेगा कि वो किस तरीके का लेवल है उनका, वो क्या समझते हैं, क्या चाहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले और ज़रूरी बात क्या है कि उनके साथ घनिष्ठता स्थापित करना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, वुड्स डिस्पैच के अनुसार अनुदेशन का माध्यम क्या होना चाहिए? तो वुड्स डिस्पैच, ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो देखिए इनके अनुसार जो अनुदेशन का माध्यम क्या था, ये था आपका देखिए अंग्रेजी और स्थानीय भाषा, मतलब एक और तीन, जो विकल्प नंबर चार है देखिए ये इसका सही उत्तर होगा। अंग्रेजी माध्यम में ये मानते थे कौन सी शिक्षा होनी चाहिए, जो आपकी हायर एजुकेशन है। ठीक है, और जो आपकी दूसरा जो स्कूली शिक्षा है वो किस पे कि, किस भाषा से, स्थानीय भाषा से ये मानते थे। तो ये दोनों चीज़ें इसमें क्या है, ये अनुदेशन का माध्यम होनी चाहिए वुड्स डिस्पैच के अनुसार। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, समावेशी शिक्षा की प्रक्रिया में शामिल नहीं है। तो देखिए समावेशी शिक्षा की प्रक्रिया में शामिल नहीं है। सबसे पहली बात तो ये आती है कि समावेशी शिक्षा से अभिप्राय क्या है, भाई आशय क्या है। तो मतलब देखिए विकलांग और सामान्य छात्रों को समान शैक्षिक अवसर प्रदान करना ही क्या है आपका समावेशी शिक्षा है। ठीक है, तो हो सकता है प्रश्न इस तरीके से पूछा जाए कि समावेशी शिक्षा से क्या आशय है। मान लीजिए आपको फिर विकल्प दे दिए जाएं कि विकलांग छात्रों का विशेष शिक्षण या फिर सर्व सर्व शिक्षा अभियान या फिर विशिष्ट विद्यालयों में विशेष शिक्षा। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो मैंने आपको पहले बता दिया कि समावेशी शिक्षा का मतलब है विकलांग एवं सामान्य छात्रों को समान जो शैक्षिक अवसर प्रदान किए जाएं, वही क्या आपका समावेशी शिक्षा है। तो यहाँ पर समावेशी शिक्षा प्रक्रिया में देखिए शामिल नहीं है, तो इसमें चार चीज़ें शामिल हैं, वो चारों यहाँ पर चिन्हित हैं, लेकिन थोड़ा सा एक शब्द को घुमा के लिखा गया है, वो है आपका विकल्प नंबर तीन। देखिए संस्था युक्त शिक्षा, जबकि ये क्या मानते हैं, ये संस्था रहित शिक्षा है, यही समावेशी शिक्षा प्रक्रिया में शामिल नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प नंबर तीन क्या होगा, सही उत्तर होगा संस्था युक्त शिक्षा। तो समावेशी शिक्षा प्रक्रिया में जो शामिल नहीं है वो है संस्था युक्त शिक्षा। लेकिन अगर हम समावेशी शिक्षा प्रक्रिया में शामिल हैं तो कितनी चीज़ें हैं, वो चार हैं। देखिए पहली है उसमें सामान्यीकरण, दूसरा है शिक्षा की मुख्य धारा, तीसरा आपका संस्था रहित शिक्षा। ठीक है, तो यहाँ पर संस्था युक्त है, युक्त का मतलब है कि संस्था है, ठीक है, तो तीसरी संस्था रहित शिक्षा और चौथा था उसमें समावेशन। तो ये है समावेशी शिक्षा प्रक्रिया में शामिल। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शैक्षिक अवसर का समानीकरण प्रदान किया गया है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर चार, अनुच्छेद 45। ठीक है, नेक्स्ट देखिए पाठ आयोजन के लिए सर्वप्रथम आवश्यक है। तो पाठ आयोजन के लिए सबसे पहली ज़रूरी चीज़ क्या है, देखिए वो है आपका विकल्प नंबर एक, उद्देश्यों का निर्धारण। पहले आपको उद्देश्य निर्धारित करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप पाठ आयोजन कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ उसके लिए वही चीज़ है कि आपको एम्स डिसाइड करना है भी, है ना। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के साथ संबद्ध है? तो देखिए एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए और कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के साथ संबद्ध है। तो ये आपका शिक्षा मनोविज्ञान और जिससे रिलेटेड हमारा आज का पूरा का ये लेक्चर भी है कि शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछा गया, तो ऑब्वियस सी बात है तो ये किससे होगा, जो हमारा टीचिंग साइकोलॉजी होगा उसी से होगा। विकल्प नंबर तीन will be the right answer. Next है देखिए, बच्चों के विकास से संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसने दिया? तो देखिए ये सिद्धांत बहुत महत्वपूर्ण है, चाहे आपका पियाजे का सिद्धांत हो, चाहे आपका वायगोत्स्की का हो, है ना, चाहे आपका कोलबर्ग का हो, तो इनके जो भी सिद्धांत हैं वो भी आपने एक बार परीक्षा से पहले ज़रूर पढ़ के जाना है, क्योंकि वो वाले सिद्धांत भी पूछे जाते हैं। हालांकि बीस ही प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी कोई ये नहीं जानता कि कहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाए। जो जो मेन मेन चीज़ें मैंने अपने प्रीवियस ईयर पेपर को थोड़ा सा एनालाइज करके आपके बीच में रखी हैं, उनको ध्यान में रखते हुए मैंने ये प्रश्न बनाने की कोशिश की है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इस प्रश्न का जो उत्तर होगा, निर्माण एवं खोज का जो सिद्धांत ये दिया था आपका जीन पियाजे ने, विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किए हैं, तो देखिए कोलबर्ग ने भी प्रस्तुत किए हैं, तो अगला कोलबर्ग आ गया, पहले जिन प्याजे था। तो यहाँ पर देखिए जो विकल्प नंबर चार है ये आपका नैतिक विकास के चरण, तो ये प्रस्तुत किए हैं कोलबर्ग ने, जबकि संज्ञानात्मक विकास के चरण किसने किए हैं, ये किए हैं जीन प्याजे ने। और शारीरिक विकास के चरण और संवेगात्मक विकास के चरण ये किसने किए हैं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, या फिर आप अपनी पुस्तकों में इनको ढूंढ सकते हैं, क्या पता इनसे भी प्रश्न पूछ लिया जाए। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। तो देखिए बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक पूछा है। देखिए बहुकारक सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं वो हैं आपके थॉर्नडाइक, और जबकि एक कारक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं आपके देखिए ये हैं गिलफोर्ड। तो दो चीज़ें हैं, बहुकारक के थॉर्नडाइक और आपका जो एक कारक है वो है गिलफोर्ड। ठीक है, तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि बुद्धि के एक कारक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो उसका उत्तर भी आपको मालूम होना चाहिए। तो यहाँ पर था बहुकारक, क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा गया है? तो देखिए विकास के जो काल है, देखिए वो कौन सा काल ऐसा होता है जहां पर अत्यधिक दबाव और तनाव होता है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जहां पर यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं, यहाँ पर हम शिक्षा शास्त्र या फिर बाल जो मनोविज्ञान है उसको पढ़ रहे हैं, तो जरूर ये उत्तर इसका क्या होगा, किशोरावस्था को ही होगा। क्योंकि हम कई बार हम क्या करेंगे कि हम सोचने लग जाएंगे कि प्रौढ़ावस्था में भी तो अत्यधिक तनाव दबाव होता है, लेकिन यहाँ पर विकास के लिखा है, देखिए विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा गया है, तो इसका जो सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर एक, किशोरावस्था। ठीक है, स्टूडेंट से रिलेटेड होगा, तो इसीलिए आपका विकल्प नंबर एक क्या है, सही है। नेक्स्ट देखिए कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग का अन्य नाम क्या है? तो देखिए हंटर आयोग, सैडलर आयोग, भारतीय शिक्षा आयोग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका सैडलर आयोग। तो यहाँ आयोग वाले प्रश्न हैं, देखिए इनसे भी प्रश्न पूछने की संभावना बनती है, और ये कब आए कब बने आयोग ये भी प्रश्न बनता है। तो जितने भी प्रमुख आयोग हैं उनको आप जरूर एक बार पढ़ के जाएं। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा सैडलर आयोग। नेक्स्ट देखिए आखिरी प्रश्न आज का, वर्धा शिक्षा योजना को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए इसको अन्य जो नाम दिए जाते हैं, बेसिक शिक्षा, बुनियादी शिक्षा, नई तालीम या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए इस प्रश्न का जो उत्तर होगा ये होगा जितने भी ये तीनों के तीनों हैं ये सारे के सारे नाम क्या हैं, वर्धा शिक्षा योजना के अन्य नाम हैं। लेकिन सबसे लोकप्रिय जो नाम है इसका देखिए वो है आपका विकल्प नंबर एक, बेसिक शिक्षा। हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि वर्धा शिक्षा योजना का सबसे लोकप्रिय नाम कौन सा है, है ना, या लोकप्रिय अन्य नाम कौन सा है, तो वो होगा आपका बेसिक शिक्षा। ठीक है, अगर ये इस तरीके से डायरेक्टली पूछा जाए कि अन्य कौन कौन से नाम हैं तो ये तीनों होंगे। ठीक है, बुनियादी भी और आपका नई तालीम भी। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा उपरोक्त सभी। इसके साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने हिंदी साहित्य जो आपका सौ नंबर का पूछा जाता है साहित्य और व्याकरण, उससे संबंधित कुछ तैयारियां करनी है तो Hindi sahitya warta चैनल में विस्तार से आपका भक्तिकाल से लेकर के आदिकाल से लेकर के जो भी चीज़ें हैं, चाहे आपकी भाषा से संबंधित हैं, वो हमने डिस्कस कर ली हैं। जो हमारे यूजीसी नेट की तैयारियां हम वहां पर करवा रहे हैं, तो आप उन लेक्चर्स को अच्छे से एक बार देख सकते हैं, वहां पर आपको विस्तार से सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें उसमें हैं, आपके लिए lt commission के लिए बहुत उपयोगी वो लेक्चर साबित हो सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर मुझसे कहीं पर कोई गलती हो गई हो तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।